अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ऑफिस 2016 के अंदर एक फ़िल्टर का फंक्शन मौजूद है जिसके थ्रू आप अपने डाटा को डायनामिकली फ़िल्टर कर सकते हैं। अभी मेरे पास सैलरी का डाटा मौजूद है और सैलरी डाटा के अंदर जिसकी सैलरी मोर देन 60,000 है वो हम चाह रहे हैं कि फ़िल्टर हो जाए। इसके लिए सबसे पहले equal to filter bracket on, पहले फर्स्ट पैरामीटर में हम अपने पूरे डाटा को सिलेक्ट कर लेंगे just like this, comma press करेंगे। कॉमा प्रेस करने के बाद सैलरी वाला कॉलम है उसको हम सिलेक्ट करेंगे जस्ट लाइक दिस। उसके बाद ग्रेटर देन का सिंबल यूज़ करेंगे और जिस सेल में 60,000 टाइप है उसको सिलेक्ट करेंगे, ब्रैकेट क्लोज करके एंटर की प्रेस कर देंगे। अब जिसकी सैलरी मोर देन 60,000 है वो फिल्टर होके आ गई हमारे सामने। अब जहाँ पे मैंने 60,000 टाइप किया हुआ है, अगर उसको मैं चेंज करता हूँ 30,000 में कर देता हूँ, देखिए फ़िल्टर लिस्ट जो है वो ऑटोमेटिकली चेंज हो गई है। इस फ़िल्टर लिस्ट को जनाब मैंने अमाउंट वाइज सॉर्ट करना है। इसके लिए क्या करेंगे, टू कॉमा माइनस वन, ये अमाउंट जो है डिसेंडिंग ऑर्डर में हमारे पास सॉर्ट होके आ गई है। अब मैं डाटा लिस्ट के अंदर किसी भी अमाउंट को चेंज करता हूँ, फॉर एग्जाम्पल जेम्स की सैलरी को चेंज करता हूँ तो वो ऑटोमेटिक फ़िल्टर डाटा के अंदर फ़िल्टर लिस्ट के अंदर अपडेट हो गई है। Thanks for.